नागालैंड में कुछ संगठन हैं जो कि सरकार के खिलाफ हैं। इन संगठनों की कुछ मांगे हैं और वे चाहते हैं कि इन मांगों को माना जाए। तो सरकार और इन संगठनों के बीच में लगातार तनातनी जो है वो बनी हुई है। दोनों के बीच में, सरकार और इस इन संगठनों के बीच में शांति के प्रयास जो है जारी हैं कि भाई कोई समझौता जो है हो सके और कोई मार्ग जो है बीच का निकल सके। इसी संबंध में इस editorial में हम चर्चा करने वाले हैं। Talking tough. टॉक टफ का मतलब होता है बिल्कुल कठोरता के साथ बात करना, है ना, बिल्कुल फोर्सफुल तरीके से बात करना। The centre must re engage, re engage का मतलब है पुनः से शामिल होना, विथ एन एस सी एन, ये इस संगठन का नाम है ना, खासकर इस संगठन को बोलते हैं N S C N, National Socialist Council of Nagalim, Isak Muivah है ना, ये संगठन का नाम है। तो the centre must re engage with N S C N without giving in. Give in का मतलब होता है समर्पण कर देना, हार मान लेना। To its arbitrary demands, arbitrary का मतलब होता है मनमानी या फिर मनमाना। तो क्या editorial बात करता है कि भाई केंद्र सरकार को एन एस सी एन के साथ बातचीत करने के लिए दोबारा से जो है शामिल होना चाहिए और सरकार को झुकना नहीं चाहिए। गिविंग इन मतलब सरकार को हार नहीं, हार नहीं मानना चाहिए। किसके आगे सरकार को हार नहीं मानना चाहिए? ये जो एन एस सी एन है, इसकी जो मनमानी मांगे हैं, उन मनमानी मांगों के आगे सरकार को बिना झुके एन एस सी एन के साथ बातचीत में शामिल होना चाहिए। Five years since the signing of an framework agreement. Five years, देखो पाँच साल हो चुके हैं, कब से? Since the signing of a framework agreement. एक मतलब एक ढांचा बनाया गया था, एक फ्रेमवर्क, एक प्रारूप बनाया गया था, एक समझौते का प्रारूप बनाया गया था केंद्र सरकार के बीच में और एन एस सी एन के बीच में। तो उस बात को पाँच साल हो चुके हैं। Between the Indian government and the National Socialist Council of Nagalim. तो ध्यान रखना ये एन एस सी एन के लिए बार बार जो है, एन एस सी एन का मतलब है Naga, Naga National Socialist Council of Nagalim, है ना। तो पाँच साल हो चुके हैं इनके बीच में एक जो है समझौता तैयार हुआ था, एक रूपरेखा बनी थी इन दोनों के बीच में, केंद्र सरकार के बीच में और एन एस सी एन के बीच में। लेकिन फिर हुआ क्या, द डेडलॉक, डेडलॉक का मतलब होता है गतिरोध, है ना, बिल्कुल ठहराव की स्थिति। The deadlock in the talks that came about in October 2019, लेकिन अक्टूबर 2019 के आसपास एक गतिरोध आ गया, यानी कि ये जो बातचीत चल रही थी ना, उस बातचीत में एक तरीके का रुकाव, रुकावट आ गई उस बातचीत में, और वो जो रुकावट आई बातचीत में परसिस्ट, वह अभी भी बनी हुई है। परसिस्ट का मतलब होता है बने रहना। With the emergence of bottleneck, emergence का मतलब होता है किसी चीज़ का निकलना, उभर के कुछ बातों का सामने आना, उनको बोलते हैं emergence of bottleneck बॉटल नेक का मतलब क्या होता है? बॉटल नेक का मतलब होता है कोई भी ऐसी बात जो कि प्रोग्रेस में रुकावट बनती है, उसको बोलते हैं बॉटल नेक। तो कई सारी बातें ऐसी उभर के सामने आई जो कि रुकावट में बाधा बनी, यानी कि ये जो बातचीत चल रही थी ना इनके बीच में, तो लगभग ये मानो कि अक्टूबर 2019 से ये लगभग बातचीत जो है बिल्कुल वह जो बातचीत जो बनी हुई थी ना, तो उन बातचीत बातचीत जो चल रही थी, तो उस चलती हुई बातचीत में काफ़ी सारी ऐसी रुकावटें आई जिनके तहत जो है डेडलॉक की स्थिति निर्मित हो गई। The N S C N has demanded, ये देखो इसकी डिमांड क्या है एन एस सी एन की, क्या चाहता है ये? Has demanded that Nagaland governor, फिलहाल एन एस सी एन ने कहा है, उसने ये डिमांड की है कि जो नागालैंड के गवर्नर हैं R N Ravi should be removed, इनको रिमूव किया जाए, इनको हटाया जाए एज द इंटरलोक्यूटर। इंटरलोक्यूटर का मतलब होता है वार्ताकार, जो बातचीत करता है ना दो ग्रुप्स के बीच में, है ना, कि भाई सुलह कराने की जो कोशिश करता है, तो उसे हम बोलते हैं इंटरलोक्यूटर, बातचीत। तो केंद्र सरकार की तरफ से ये जो गवर्नर आर एन रवि हैं, वे केंद्र सरकार और एन एस सी एन के बीच में वार्ताकार का काम कर रहे हैं, एक प्रमुख वार्ताकार हैं ये। तो फिलहाल एन एस सी एन ने ये मांग की है कि आर एन रवि को वार्ताकार के रूप में हटा हटाया जाए फॉर टॉक्स, है ना, कि भाई हम जो है इनके साथ बातचीत नहीं करना चाहते। On the Naga accord, Naga accord का मतलब है नागा समझौता, अकॉर्ड का मतलब है समझौता, कि भाई केंद्र सरकार और एन एस सी एन के बीच में ये जो समझौता चल रहा है, इस समझौते में ये जो वार्ताकार हैं, कौन है वार्ताकार वर्तमान में? गवर्नर आर एन रवि, तो इन वार्ताकार को हटाया जाए, ऐसी मांग किसने की है? एन एस सी एन ने। टॉक्स वर एक्सपेंडेड, एक्सपेंड का मतलब होता है और फैलाना और विस्तारित करना चीज को। Talks were expanded in 2017 by including other Naga groups. देखो यह ग्रुप एक बहुत ही प्रमुख ग्रुप है एन एस सी एन। इसके अलावा भी नागालैंड में अन्य कई ग्रुप्स हैं, उनकी भी जो है अपनी कई मांगे हैं। तो 2017 में बातचीत को बढ़ाया गया by including other Naga groups. क्या हुआ कि ये जो नागालैंड के ये जो विभिन्न ग्रुप हैं जो कि सरकार के खिलाफ हैं और केंद्र सरकार के बीच में ये जो बातचीत चल रही है ना, तो क्या हुआ, इस बातचीत को 2017 में बढ़ाया गया। इसके अलावा अन्य जो नागालैंड के ग्रुप्स हैं उनको भी बातचीत में शामिल किया गया under the banner the Naga national political groups. Naga national political groups के अंतर है ना, इस बैनर के तहत जो है अन्य नागालैंड के जो ग्रुप्स हैं उन्हें शामिल किया गया है और बातचीत के दायरे को और बढ़ाया गया। तो ये जो एन एन पी जी है, है ना, ये जो एन एन पी जी लिखा हुआ है ना, नागा नेशनल पॉलिटिकल ग्रुप्स, इसके तहत क्या है, अन्य जो ग्रुप्स थे नागालैंड के जो कि सरकार के खिलाफ हैं या जिनकी कुछ मांगे हैं, इन्हें भी जो है शामिल किया गया बातचीत में। क्लियरली, स्पष्ट रूप से The governor's letter in June addressed to chief minister. देखो ये जो नागालैंड के गवर्नर हैं, इन्होंने क्या किया, जून में एक लेटर लिखा, किनको, चीफ मिनिस्टर को। कौन है चीफ मिनिस्टर? नेफ्यू रियो। और गवर्नर ने नागालैंड के मुख्यमंत्री को जून माह में ये जो पत्र लिखा, इस पत्र में आरोप लगाते हुए, अलीजिंग का मतलब है आरोप लगाते हुए, द कॉलेप्स, कॉलेप्स का मतलब है गिर जाना, ढह जाना, collapse of law and order. तो उस पत्र में गवर्नर ने मुख्यमंत्री को ये लिखा कि भाई जो नागालैंड है उसमें ये जो लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति है ना, कानून की जो स्थिति है ना, वो बिल्कुल एक ऐसा लगता है कि बिल्कुल गिर गया है, कानून बिल्कुल एकदम समाप्त हो गया है। Alleging the collapse of law and order and that armed gangs, armed gangs का मतलब है कि कुछ गैंग्स जिनके के पास हथियार हैं, आर्म्ड गैंग्स है ना, खास करके आर्म्ड गैंग्स कहा गया है एन एस सी एन के लिए ना। Who question the sovereignty, sovereignty का मतलब है संप्रभुता, एंड इंटेग्रिटी का मतलब है अखंडता, of the of the nation were engaging in blatant extortion. Were engaging, engage का मतलब है शामिल होना, ब्लेटेंट का मतलब है बिल्कुल खुल्लम खुल्ला, है ना, बिल्कुल खुल्लम खुल्ला, बिल्कुल खुलेआम। एक्सटॉर्शन का मतलब होता है जबरन वसूली। तो गवर्नर ने नागालैंड के मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो को जून में एक पत्र लिखा। उस पत्र में इन्होंने ये कहा कि भाई जो नागालैंड है ना, उसमें जो कानून की स्थिति है वो बिल्कुल, कानून जो है ना बिल्कुल फेल हो चुका है, कानून जो है बिल्कुल गिर चुका है, है ना। और उन्होंने उस पत्र में ये आरोप लगाया कि भाई नागालैंड में कुछ आर्म्ड गैंग्स हैं, वे आर्म्ड गैंग्स जो है सवाल खड़े कर रही हैं। क्या सवाल खड़े कर रही है? Question the sovereignty and integrity of the nation, है ना, कि कुछ आर्म्ड गैंग्स, कुछ ऐसी गैंग्स नागालैंड में पैदा हो गई हैं जो कि देश की संप्रभुता और देश की अखंडता पर सवाल उठाती हैं। और ये जो आर्म्ड गैंग्स हैं, ये आर्म्ड गैंग्स खुलेआम जबरन वसूली कर रही हैं, है ना, खुलेआम जो है पैसे की वसूली जो है कर रही है नागालैंड में। तो ये जो बात नागालैंड के गवर्नर ने मुख्यमंत्री को लिखी पत्र में, तो इस बात ने क्या किया, छू लिया, टच्ड ए सोर स्पॉट। स्पॉट का मतलब हो गया जगह और सोर का मतलब हो गया पीड़ादायक, है ना, कि मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो कि एक दुखती रग को छू लिया, एक पीड़ादायक जगह को छू लिया फॉर द N S C N, है ना। कुल मिला के ये जो एन एस सी एन जो संगठन है, इसको लगा कि भाई ये जो नागालैंड के गवर्नर ने ये जो बात कही है ना, ये तो हमारे बारे में बात कही है, तो एक तरीके से एन एस सी एन को जो है बड़ी पीड़ा पहुंची इस चीज़ से। While the group defended the practice, तो ये जो एन एस सी एन, यहाँ पे एक ग्रुप कहा गया है एन एस सी एन के लिए, डिफेंड का मतलब होता है बचाव करना, डिफेंडेड द प्रैक्टिस, प्रैक्टिस यहाँ किस प्रैक्टिस के लिए कहा गया है, यहाँ प्रैक्टिस आया है एक्सटॉर्शन के लिए, यानी कि जबरन वसूली के लिए। While the group defended the practice by terming it, term का मतलब है संबोधित करते हुए, While the group NSCN ने ये जो एक्सटॉर्शन है, इस एक्सटॉर्शन के बारे में अपना बचाव करते हुए कहा कि यह जो है ना टैक्स कलेक्शन है, ये कोई जबरन वसूली नहीं है, ये है टैक्स कलेक्शन है ना, कि भाई हम तो जो है कर वसूलते हैं, हमारा एक तरीके से टैक्स वसूली है ये, कोई जो है ये एक्सटॉर्शन नहीं है। तो इस तरह से एनएससीएन ने जो है अपना बचाव किया। लेकिन editorial बात करता है कि the letter was not entirely का मतलब होता है कंप्लीटली, पूरी तरीके से, off the mark. Off the mark का मतलब है इररिलेवेंट, बेमेल होना। तो editorial बात कहता है, editorial कहता है कि एनएससीएन ने यह कह के अपना बचाव किया कि हम जो है एक्सटॉर्शन नहीं करते, ये तो टैक्स कलेक्शन है। लेकिन editorial बात करता है कि ये जो लेटर था ना पूरी तरीके से बेमेल भी नहीं था, यानी कि इस लेटर में कुछ हद तक सच्चाई भी थी। The letter was not entirely off the mark, ऐसा नहीं कह सकते कि ये जो लेटर था वह कंप्लीटली बेमेल था, यानी कि इस लेटर में काफ़ी हद तक जो है सच्चाई भी थी। येट फिर भी this has become an issue for the peace process with the NSCN going on to release details of the two thousand 2015 framework agreement that has not been shared in the public domain so far. Public domain का मतलब होता है सार्वजनिक क्षेत्र, उसको हम बोलते हैं पब्लिक डोमेन ना। सो फार का मतलब अब तक। Yet this has become an issue है ना। तो लेकिन ये जो एक तरीके से ये जो लेटर था, एक तरीके से ये क्या हुआ, एक तरीके से इशू बन गया एक, है ना, एक तरीके से विवाद की जड़ बन गया फॉर द पीस प्रोसेस कि भाई ये जो पीस प्रोसेस सरकार के बीच में और एनएससीएन के बीच में जो जारी थी ना पीस प्रोसेस, उसके बीच में ये लेटर जो है एक तरीके से क्या बन गया, एक इशू बन गया। टू रिलीज डिटेल्स, एनएससीएन ने कहा कि भाई जो 2015 का जो फ्रेमवर्क है, फ्रेमवर्क का मतलब होता है एक तरीके का ढांचा निर्मित करते हो ना आप। फ्रेमवर्क का मतलब है कि भाई जैसे आप एक समझौता करना चाहते हो तो उस समझौते के लिए जो रूपरेखा निर्धारित करते हो उसे हम बोलते हैं फ्रेमवर्क। तो एनएससीएन ने कहा कि 2015 में जो एग्रीमेंट करने के लिए जो फ्रेमवर्क बनाया गया था उसे जो है सार्वजनिक किया जाए, जिसे कि अब तक सार्वजनिक नहीं किया गया है ना। That has not been shared का मतलब है एक तरीके से पब्लिक के बीच में लाना, in the public domain so far. तो यही एनएससीएन ने बात कही कि 2015 का जो समझौता है उस समझौते से जुड़ी हुई जो बातें हैं उन्हें सार्वजनिक किया जाए, और वे बातें जो कि अब तक सार्वजनिक नहीं की गई हैं। While the other Naga groups, एक और जबकि दूसरे जो नागा ग्रुप्स हैं, मैंने बताया ना, एक तो हो गया एनएससीएन है ना, जो कि बहुत ही ज़्यादा कट्टर नागा ग्रुप है। इसके अलावा अन्य कई नागा ग्रुप्स हैं, उनका क्या कहना है, ऑल्सो टुक एक्सेप्शन टू, इसको याद रखना, ये एक फ्रेज है।
Take exception to, take exception to का मतलब होता है नाराज होना। While the other groups also took exception to the governor's remark, हालांकि ये जो गवर्नर ने जो रिमार्क किए, गवर्नर ने जो टिप्पणी अपने लेटर में मुख्यमंत्री को की, तो गवर्नर ने जो बातें अपने लेटर में कही ना, उन बातों से अन्य नागा ग्रुप्स भी नाराज हुए। टेक एक्सेप्शन टू, हालांकि अन्य नागा ग्रुप्स थे जो वे अन्य जो नागा ग्रुप्स नागालैंड में हैं वे भी गवर्नर की बातों से नाराज हुए, है ना, कि गवर्नर ने जो बातें लिखी थी ना चीफ मिनिस्टर को, उन बातों से अन्य नागा ग्रुप्स भी नाराज हुए। दे हैव डिफर्ड, डिफर का मतलब होता है एक तरीके से अलग होना, है ना, मतभेद रखना। They have differed with the N S C N on the demand for mister Ravi's removal as interlocutor. हालांकि अन्य जो नागालैंड के ग्रुप हैं वे भी गवर्नर की बातों से नाराज हुए, लेकिन अन्य जो नागालैंड के ग्रुप हैं वे सहमत नहीं है। डिफर का मतलब होता है सहमत होना, वे सहमत नहीं है एनएससीएन से। किस बात को लेकर? यानी कि अन्य जो नागालैंड के ग्रुप हैं वे नहीं चाहते, ये जो एनएससीएन की डिमांड है ना कि मिस्टर रवि को रिमूव किया जाए, है ना, कि मिस्टर रवि को वार्ताकार के रूप में रिमूव करने की जो एनएससीएन की डिमांड है, उस डिमांड से अन्य नागालैंड के ग्रुप जो हैं वे सहमत नहीं है। यानी कि अन्य नागालैंड के ग्रुप चाहते हैं कि भाई मिस्टर रवि जो हैं उन्हें वार्ताकार बने रहने दिया जाए। आगे देखते हैं। सिंस 2015, 2015 से द एंगेजमेंट, है ना, एंगेजमेंट का मतलब हो गया वही शामिल होना, कि भाई ये जो बातचीत चल रही है ना उसमें शामिल होना। The engagement with other Naga groups has increased, कि 2015 से अगर हम बात करें तो अन्य जो नागालैंड के ग्रुप्स हैं उनको बातचीत में शामिल करने का जो, उनको बातचीत में शामिल करना जो है ना वो बड़ा है, है ना, उनका, उनका शामिल होने में जो है बढ़ोतरी देखने को मिली है। इवन if, भले ही the N S C N is perceived, N S C N is perceived, perceived का मतलब है किसी चीज़ के बारे में माना जाना, है ना, कि एन एस सी एन को माना जाता है, एन एस सी एन के बारे में ऐसी धारणा लोगों की है, एन एस सी एन के बारे में माना जाता है as the major rebel organisation. Major का मतलब है बहुत बड़ा, रिबेल का मतलब है विद्रोही, ऑर्गेनाइजेशन का मतलब है संगठन, कि एन एस सी एन को एक बहुत बड़ा विद्रोही संगठन माना जाता है, लेकिन इसके बावजूद 2015 से अन्य जो नागालैंड के ग्रुप्स हैं उनके साथ केंद्र सरकार का जो है एक तरीके से जो है इंगेजमेंट बढ़ा है। The differences between the N N P Gs, N N P G में कौन आते हैं? अन्य नागालैंड के ग्रुप्स, और एक हो गया N S C N, are not insignificant. अब देखो यहाँ पे एक तो लगा हुआ है नॉट और सिग्निफिकेंट के लागे, आगे लगा हुआ है इन, इनसिग्निफिकेंट। तो इस तरह से जब दो बार नॉट आ जाता है ना तो सेंटेंस क्या है, पॉजिटिव हो जाता है। डबल नेगेटिव अगर आ रही है ना बात है ना, तो उसका मतलब है बात पॉजिटिव हो जाती है। तो क्या editorial बात करना चाहता है?
कि द डिफरेंसेस, कि जो मतभेद हैं, जो अंतर हैं किनके बीच में, एन एन पी जीज के बीच में और एन एस सी एन के बीच में, नागालैंड के अन्य ग्रुप्स और नागालैंड का एस सी एन जो संगठन है, इनके बीच में जो अंतर हैं वे काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, है ना। ये editorial बात करना चाहता है ना, आर नॉट इनसिग्निफिकेंट लिखा हुआ है, लेकिन दो बार नॉट और फिर इनसिग्निफिकेंट, तो यानी कि इनके बीच के जो अंतर हैं एन एस सी एन और एन एन पी जीज के बीच में जो अंतर है वे काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, वे अंतर है ना। The N S C N still insist on, ध्यान रखना इंसिस्ट के साथ में ऑन प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं हम। इंसिस्ट ऑन का मतलब होता है आग्रह करना, है ना, बार बार किसी चीज पर जोर देना। तो जो एन एस सी एन है वह किस बात पर जोर देता है, वो लगातार इस बात का आग्रह करता है एक greater Nagalim beyond the boundaries of Nagaland state. तो देखो एन एस सी एन ये चाहता है कि एक बड़े नागालैंड का एक बड़ा नागालैंड बनना चाहिए, है ना। उसकी डिमांड है कि नागालैंड को जो है ग्रेटर नागालिम का निर्माण किया जाना चाहिए। बियॉन्ड का मतलब है के परे, the boundaries of Nagaland state, कि वर्तमान में नागालैंड स्टेट की जो बाउंड्रीज हैं उन बाउंड्रीज को और विस्तारित करके ग्रेटर नागालिम का निर्माण किया जाए। बिसाइड्स का मतलब है के अलावा, इसके अलावा एन एस सी एन और क्या चाहता है, सीकिंग, सीकिंग का मतलब है इस बात को चाहते हुए, है ना, इस बात की मांग करते हुए, seeking a flag and constitution. तो देखो एन एस सी एन क्या क्या चाहता है, एन एस सी एन चाहता है कि वर्तमान में नागालैंड की बाउंड्रीज को बढ़ाकर ग्रेटर नागालिम का निर्माण किया जाए। इसके अलावा और क्या चाहता है एन एस सी एन कि नागालैंड का एक झंडा होना चाहिए, नागालैंड का एक संविधान होना चाहिए। Most of the N N P G N, most of the N N P Gs, इसके अलावा अन्य जो नागालैंड के ग्रुप हैं, अधिकांश जो नागालैंड के ग्रुप हैं, है ना, जो कि नागालैंड में काम कर रहे हैं, based in Nagaland, on the other hand वे क्या चाहते हैं, ऑन द अदर हैंड का मतलब है इसके उलट, भाई एक और तो एन एस सी एन तो ऐसा चाहता है, जबकि एन एन पी जीज क्या चाहते हैं, हैव सॉट टू, सीख की सेकंड फॉर्म है सॉट और थर्ड फॉर्म भी यही होती है, हैव सॉट, सॉट का मतलब है चाहना, मांग करना, have sought to settle the issue without disturbing the state boundaries. इसके अलावा ये जो अन्य जो ग्रुप है ना नागालैंड के, वे चाहते हैं कि भाई किसी तरह से मामला जो है शांत हो जाए, वे ये नहीं चाहते, वे सेटल द इशू है ना, वे जो है इशू को सेटल करना चाहते हैं without disturbing the state boundaries. Nagaland की बाउंड्रीज को डिस्टर्ब किए बिना वे जो है समाधान चाहते हैं, है ना। ये editorial यहाँ तक बात करता है। वाइल जबकि keeping the greater Nagalim question in abeyance, abeyance का मतलब होता है अधर में लटके होना, है ना, बीच में लटके होना, यानी कि अन्य नागालैंड के जो ग्रुप हैं वे ग्रेटर नागालैंड, वे ग्रेटर नागालिम के सवाल को छेड़ना ही नहीं चाहते, है ना। वे चाहते ही नहीं है कि नागालैंड की सीमा की नागालैंड की जो सीमा है, नागालैंड की जो बाउंड्रीज है उसको बढ़ाया जाए। वे चाहते हैं कि बस किसी तरह से इशू को जो है सेटल कर दिया जाए, उनकी कुछ मांगे हैं उन मांगों को जो है देख लिया जाए। इसके अलावा उन्हें इस चीज़ से मतलब नहीं है कि नागालैंड की सीमाओं को बढ़ाया जाए ना। ग्रेटर नागालैंड का जो सवाल है वे उसको बीच में लटकाए रखना चाहते हैं, वे चाहते हैं कि इसको बाद में देखा जाएगा, वे इसे नहीं छेड़ना चाहते। जबकि एन एस सी एन इस बात को लेकर बिल्कुल अड़ा हुआ है कि ग्रेटर नागालैंड का निर्माण किया जाए, एक झंडा बने और एक अलग ही संविधान बने नागालैंड का। Any moves to alter boundaries, editorial बात करता है कि अगर हम कोई भी कदम उठाते हैं ना, अल्टर का मतलब होता है परिवर्तित करना, अल्टर का मतलब है परिवर्तित करना, कि अगर नागालैंड की बाउंड्रीज को परिवर्तित करने का कोई भी कदम उठाया जाता है तो इसके माध्यम से क्या होगा, विल इंटेंसिफाई। इंटेंसिफाई का मतलब होता है गहन कर देना, है ना, और ज़्यादा तीव्र कर देना। एथनिक कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्फ्लिक्ट का मतलब है झगड़ा, संघर्ष, एथनिक का मतलब है प्रजाति। editorial बात करता है कि कोई भी कदम अगर उठाया जाता है नागालैंड की बाउंड्रीज को परिवर्तित करने का, तो उसके माध्यम से क्या होगा, प्रजातीय संघर्ष और गहन हो जाएगा। And insurgencies beyond Nagaland, insurgency का क्या मतलब होता है, इंसर्जेंसीज का मतलब होता है विद्रोह, बियॉन्ड नागालैंड। और नागालैंड में तो विद्रोह चल ही रहे हैं, अगर हमने नागालैंड की बाउंड्रीज को बढ़ाने का प्रयास किया तो ये जो विद्रोह की घटनाएं हैं वे नागालैंड के बाहर भी हमें देखने को मिलेंगी, खास करके मणिपुर में भी जो है हमें विद्रोह की घटनाएं जो है देखने को मिलेंगी। The increasing support, increasing support का मतलब है बढ़ता हुआ support in Nagaland for a solution without affecting boundaries. देखो the increasing support in Nagaland, कि हम क्या देख रहे हैं, नागालैंड में जो है सपोर्ट बढ़ता जा रहा है। किस चीज़ के लिए सपोर्ट बढ़ता जा रहा है, फॉर ए सॉल्यूशन, एक समाधान के लिए। क्या समाधान, without affecting boundaries, without affecting boundaries, Nagaland की बाउंड्रीज को प्रभावित किए बिना एक समाधान नागालैंड के ग्रुप्स और सरकार के बीच में निकले। तो ये जो एक तरीके का सपोर्ट जो बढ़ रहा है ना लगातार, शुड हैव कंपेल्ड, कंपेल्ड का मतलब है बाध्य करना, should have compelled the N S C N, N S C N जो है बाध्य होना चाहिए था, एन एस सी एन बाध्य होना चाहिए था, यानी कि एन एस सी एन को इस बात को लेकर मजबूर होना था to move away from its intransigent position. Intransigent का मतलब होता है अड़ियल, बिल्कुल जिद्दी, है ना, इंट्रांसिजेंट, इंट्रांसिजेंट पोजीशन, कि एन एस सी एन जो बिल्कुल अड़ा हुआ है ना अपनी मांग को लेकर, तो एन एस सी एन को भी जो है बाध्य होना था कि भाई उसको भी एन एस सी एन को इस बात को समझना चाहिए था कि नागालैंड में अन्य जो ग्रुप्स हैं वे चाहते हैं कि नागालैंड की बाउंड्रीज को न छेड़ा जाए और जो है किसी तरह से शांति के लिए जो है प्रयास किए जाए। तो एन एस सी एन को भी ये जो बढ़ती हुई मांग है ना नागालैंड में, इस बढ़ती हुई मांग से प्रभावित होना था, इस बढ़ती हुई मांग के चलते उसे भी मजबूर होना था। और एन एस सी एन ने जो अपना अड़ियल रवैया अपना रखा है ना, इस अड़ियल रवैये को जो है उसे त्यागना था। ये editorial बात करता है ना।
मूव अवे, मूव अवे का मतलब है दूर होना। तो एनएससीएन को भी जो है दूर होना था। किस चीज़ से दूर होना था? कि ये जो उसकी जिद्दी पोजीशन है ना, ये जो उसका अड़ियल रुख है, इस अड़ियल रुख में उसे कमी लानी थी। किसको? एनएससीएन को। उसे ये देखना था कि भाई नागालैंड में जब इतने सारे ग्रुप्स हैं जो कि नागालैंड की बाउंड्रीज को जो है नहीं छेड़ना चाहते और चाहते हैं कि शांति समाधान निकले, तो इसके माध्यम से एनएससीएन को भी जो है बाध्य होना था कि एनएससीएन भी जो है अपने अड़ियल रवैये में कमी लाए। इंस्टीड, इसके बजाय द रिबेल ग्रुप, एनएससीएन के लिए कहा गया है, रिबेल का मतलब है विद्रोही, कि एनएससीएन के लिए कहा गया है विद्रोही ग्रुप है ना। इंस्टीड, इस एनएससीएन ने किया क्या? हैज सॉट, इसने चाहा है, इसने मांग की है, टू रीडिफाइन, रीडिफाइन का मतलब होता है पुनः परिभाषित करना, to redefine the talks process by expressing, expressing का मतलब है अभिव्यक्त करते हुए, its lack of confidence, lack of confidence का मतलब है विश्वास का अभाव है ना, lack of confidence in mister Ravi. तो एनएससीएन ने बजाय किया क्या? एनएससीएन ने इस बात को चाहा है कि ये जो टाक प्रोसेस केंद्र सरकार के बीच में और नागालैंड के ग्रुप्स में जो जो टाक प्रोसेस चल रही है, इस टास्क प्रोसेस को जो है दोबारा से परिभाषित किया जाए, है ना। एनएससीएन ने कहा है कि भाई हमें मिस्टर रवि यानी कि नागालैंड के जो गवर्नर हैं उनमें हमें विश्वास नहीं है, तो मिस्टर रवि में विश्वास की कमी को अभिव्यक्त करते हुए एनएससीएन ने कहा है कि टाक प्रोसेस को दोबारा से परिभाषित किया जाए, यानी कि टाक प्रोसेस के लिए कोई नया इंटरलॉक्यूटर चुना जाए। द एनएनपीजीस, एनएनपीजीस में कौन आते हैं? एनएससीएन को छोड़ के अन्य जो नागालैंड के ग्रुप्स हैं ना, उनकी बात की जा रही है। द एनएनपीजीस, पॉलिटिकल पार्टीज, विभिन्न नागालैंड की जो राजनीतिक पार्टीज हैं वे, and other civil society organisation, इसके अलावा अन्य जो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है वे ऑल्सो टुक एक्सेप्शन टू, फिर आया देखो ये take exception to, take exception to का मतलब होता है नाराज होना। Take exception to the governor's stern का मतलब है कठोर लेटर, कि भाई नागालैंड के गवर्नर ने ये जो कठोर लेटर नागालैंड के मुख्यमंत्री को लिखा था, उस कठोर लेटर में जो बातें कही गई थी उन बातों से नागालैंड के जो अन्य ग्रुप हैं, इसके अलावा जो अन्य पॉलिटिकल पार्टीज हैं, इसके अलावा जो अन्य सिविल सोसाइटीज हैं, उन्हें भी, वे भी नाराज हुए गवर्नर के इस लेटर से ना। टुक एक्सेप्शन टू का मतलब है कि वे भी गवर्नर के इस लेटर से नाराज हुए। That went beyond raising concerns over law and order, क्योंकि ये जो लेटर गवर्नर ने मुख्यमंत्री को लिखा था, इस लेटर में चिंता जाहिर की गई थी, है ना। रेजिंग का मतलब है उठाना, कंसर्न्स का मतलब है चिंता, तो इस लेटर में चिंताओं को उठाया गया था, चिंता जाहिर की गई थी, है ना, कानून को लेकर, है ना, लॉ एंड ऑर्डर को लेकर, है ना, कानून कानून व्यवस्था को लेकर जो है चिंता जाहिर की गई थी। लेकिन उससे भी परे और कुछ बातें भी की गई थी। बियॉन्ड, बियॉन्ड का मतलब है परे जाना, परे जाने का मतलब है कि कानून एवं व्यवस्था के अलावा भी अन्य कई बातें इस लेटर में की गई थी। क्या लिखा था मिस्टर रवि ने इस लेटर में? रॉट दैट फंक्शंस, कि कुछ कार्य, such as the transfer and posting of officials, कि transfer and posting of officials in charge of law and order. देखो इस लेटर में और क्या कहा गया था, इस लेटर में ये कहा गया था गवर्नर ने कि in charge of, in charge of का मतलब क्या होता है? कंट्रोल में होना, कि in charge of law and order, कि भाई जो भी लॉ एंड ऑर्डर से जुड़े हुए व्यक्ति हैं जिनका कि ट्रांसफ़र किया जाता है ना, transfer and posting of officials, उन अधिकारियों की ट्रांसफ़र एंड पोस्टिंग जो कि कानून व्यवस्था से जुड़े हुए हैं और डिस्ट्रिक्ट लेवल से ऊपर के हैं, above the district level, would be done, उनका ट्रांसफ़र किया जाएगा विद हिज अप्रूवल। गवर्नर ने कहा कि ऐसे हमारे अधिकारी जो कि कानून व्यवस्था से जुड़े हुए हैं और जो कि जिला लेवल से ऊपर के हैं, उनकी ट्रांसफ़र एंड पोस्टिंग मेरी सहमति से की जाएगी। यह गवर्नर ने मुख्यमंत्री को अपने लेटर में बात लिखी है ना। तो इस बात से अन्य जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, अन्य जो एन एन पी जीज हैं, इसके अलावा अन्य जो सिविल सोसाइटीज हैं, उनको भी इस बात से जो है अच्छा नहीं लगा, उन्हें भी ये बात जो है, वे भी जो है इस बात को लेकर नाराज हुए हैं ना। तो कुल मिला के इस लेटर में कानून एवं व्यवस्था से जुड़े हुए सवाल तो उठाए ही गए, साथ ही साथ अन्य बातें थी, जैसे कि ये बात हुई ना कि भाई ट्रांसफर और पोस्टिंग अगर होगी तो वो मेरी सहमति से होगी, ऐसा गवर्नर ने कहा। आगे देखते हैं, बट दे हैव डेलीनिएट। देखो डेलीनिएट का मतलब क्या होता है? डेलीनिएट का मतलब होता है बिल्कुल स्पष्ट तरीके से परिभाषित करना, है ना, बिल्कुल स्पष्ट तरीके से किसी चीज़ को डिफाइन करना, किसी चीज़ को चित्रित करना। But they have delineated clear differences with the N S C N. लेकिन जो अन्य पॉलिटिकल पार्टीज हैं, है ना, अन्य जो नागालैंड के ग्रुप्स हैं, उन्होंने बिल्कुल स्पष्ट रूप से अप, स्पष्ट रूप से जो है परिभाषित किया है अपने, उन्होंने जो है स्पष्ट रूप से अपने अंतर को डिफाइन किया है। डिफरेंसेस, डिफरेंसेस का मतलब है मतभेद होना, है ना। Differences with the N S C N on the peace talks issue, यानी कि शांति वार्ता को लेकर जो एक तरीके से जो शांति वार्ता से जुड़ा हुआ जो मुद्दा है, उस मुद्दे पर अन्य जो पॉलिटिकल ग्रुप्स हैं या फिर अन्य जो नागालैंड के ग्रुप्स हैं, उन्होंने अपने मतभेद एन एस सी एन से जाहिर किए हैं। उन्होंने कहा है कि ठीक है, एन एस सी एन की जो है बातें हैं वो अलग हैं और हमारी जो बातें हैं वो अलग हैं। हम चाहते हैं कि किसी भी तरह से शांति जो समझौते जो, जो चल रहे हैं वह संपन्न हो और हम नहीं चाहते कि इंटरलोक्यूटर को बदला जाए। The central government needs to take their concerns on board. देखो ऑन बोर्ड का मतलब क्या होता है, जैसे आप किसी जहाज पर सवार हो गए है ना, तो इसका मतलब है आप जो है उस, उस पर ऑन बोर्ड हो गए है ना। तो ऑन बोर्ड का मतलब होता है शामिल हो जाना, है ना।
तो द सेंट्रल गवर्नमेंट नीड्स, केंद्र सरकार को जरूरत है कि विभिन्न जो नागालैंड की पार्टीज हैं, विभिन्न जो नागालैंड के ग्रुप्स हैं, एनएससीएन को छोड़कर, है ना, इन सभी को जो है शामिल किया जाए ऑन बोर्ड, है ना, इन सभी को शामिल किया जाए। एंड रीट्रेट, और केंद्र सरकार दोबारा से दोहराए, रीट्रेट का मतलब होता है दोहराना, और केंद्र सरकार दोबारा से दोहराए, किस चीज को दोहराए, इट्स कमिटमेंट, कमिटमेंट का मतलब होता है प्रतिबद्धता, और केंद्र सरकार अपनी प्रतिबद्धता को दोबारा से दोहराए। किस बात की प्रतिबद्धता, to finalising the Naga accord, कि भाई ये जो नागा अकॉर्ड, कि भाई ये जो नागा समझौते से संबंधित जो बात चल रही है इसको फाइनल किया जाए, है ना, कुल मिला के फाइनल किया जाए, इसे जो है फाइनल समाधान निकाला जाए। वाइल, जबकि साथ ही साथ, ठीक है, एक और तो नागा अकॉर्ड, नागा समझौते को लेकर समाधान निकाला जाए, साथ ही साथ सीकिंग, सीकिंग का मतलब है चाहते हुए, टू री इंगेज, री इंगेज का मतलब है पुनः शामिल होना, विथ द एनएससीएन, साथ ही साथ एनएससीएन के साथ दोबारा से री इंगेज हुआ जाए, विदाउट, है ना, कि भाई एनएससीएन के साथ भी जो है बातचीत की जाए, विदाउट गिविंग इन, बिना समर्पण किए, बिना झुके, गिविंग इन का मतलब है समर्पण किए, झुक जाना, हार मान जाना, without giving in to its arbitrary demand, कि एनएससीएन की जो मनमानी मांगे हैं उन मनमानी मांगों के आगे हार न मानते हुए केंद्र सरकार को चाहिए कि केंद्र सरकार एनएससीएन के साथ भी जो है एंगेज हो, दोबारा से जो है बातचीत करे।